और बरेली में यूपी और उत्राखंड का बार्डर इन दिनों वन विभाग के करमचारियों के लिए अवैद उगाही का अटाप बना हुआ है इन्हें ना तो अधिकारियों का खौफ है और ना ही कानून का डर सहारा समय ने करमचारियों दोरा की जा रही अवैद वसूली को कैमरे में कैद किया है देखिए खास रिपोर्ट हाथों में हरे हरे नोट गिंता ये शक्स वन विभाग का करमचारी है जो टरक ड्राइवरों से अवैद वसूली कर रहा है शहर के बहेड़ी इलाके में यूपी उत्राखन के वन विभाग की चेक पोस्ट का ये नजारा आम है यहां रोज ट्रकों से अवैद वसूली की जाती है इन करमचारियों की जिम्मेदारी राजस वसूली की है लेकिन ये लोग सरकारी खजाने को चूना लगा रहे है इस चेक पोस्ट से रोज करीब एक हजार ट्रक गुजरते है लेकिन सिर्फ सौ डेड़ सो ट्रकों से ही नमबर एक में पैसा लिया जाता है बाकी का इन करमचारियों की जेब में जाता है ट्रकों से अवेद वसूली किस तरह की जाती है ये भी आप सुनिए लेकिन डीएफो साब को चेक पोस्ट पर हो रही अवेद वसूली के बारे में जानकारी ही नहीं है और जब सहरा समय ने उनके सामने मामला उठाया तो उन्होंने जाज की बात कहकर पला जाड़ लिया यदि इस टाइब का कोई भी मामला संग्यान में आता है तो भी भागी करमचारी एक खलाब तो में स्वहिं कारवाई करूगा और इस चीज को बरदास नहीं किया जाएगा और इसलिए उनको कैमरे में कैमरी की विस्था भी इसलिए की गई है कि उस पर्ट्रिकुलर आप भी सामने आ सकेगा अभी कुछ दिन पहले विजिलेस में अवेद वसूली करते हुए एक वनरक्षक को ग्रफतार किया था जिसके बाद भी उगाई का काम जारी है करमचारीों को कोई डर नहीं है शायद वो ये पैसा उपर तक भी पहुँचाते होंगे अखलेश कुमार सहारन विजबीरो बरेली